नमस्कार मित्रो आप सबका हमारे इस यूटूब चैनल इस्ट्रो सीपी त्रिपाठी में बहुत-बहुत स्वागत है। देखना बिल्कुल भी ना भूले। दर्सकों वास्तु और जोतिस सास्तर के अनुसार मोर पंक को घर में रखने के कई महत्व और फाइद है। जिस जातक पर राहू की महादसा चल रही हो उसके अपने कमरे में देवी सरस्वती के पास मोर पंक रखना लावकारी होता है। वहीं मंदिर में देवी देवताओं को हवा देने के लिए भी मोर पंक का उप्योग किया जाता है। मोर पंक घर में रखना बहुत ही सुभ माना गया है। कृष्ण मंदिर में मोर पंक चड़ाने से सफलता प्राप्त होने की मानिता है। वास्तु सास्तर के अनुसार पूजा घर या पूजा अस्थल पर मोर पंक रखने से भगवान प्रसन्न होते हैं। इससे घर में सकरात्मक उड़जा आती है। गर के उत्तर पूरो दिशा में मोर पंक कभी भी नहीं रखना चाहिए। यह जरूर ध्यान रखे। इससे आर्थिक हानी होने की मानिता है। वहीं घर में नकरात्मक उड़जा भी आने लगती है। इसलिए मोर पंक को हमेशा घर के दक्षिन पश्चिम दिसा में रखना चाहिए। धन अस्थान पर नहीं रखना चाहिए मोर पंक को कभी भी घर के धन अस्थान पर नहीं रखना चाहिए। मोर पंक को मा सरस्वती की फोटो के सामने भी रखना शुभ बताया गया है इससे राहू दोस खत्म होता है तो दर्सको ये वीडियो हमारा आपको कैसा लगा आप हमें कमेंट करके जरूर बताए और वीडियो को सेयर करना बिल्कुल भी ना भूले धन्यवाद